नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। Previous year की सीरीज में दोस्तों आज हम सॉल्व करेंगे मूल विधि संविधान और जीके वाले पोर्शन को। इससे पहले हमने सामान्य हिंदी का सॉल्यूशन डाल दिया है, उस वीडियो को आप जाकर चैनल पे देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो नहीं मिल रहा है तो आप प्ले लिस्ट में चले जाइए, UPSI previous year solved paper के नाम से आपको प्ले लिस्ट मिल जाएगी, आप उस सारे पेपर वहां से देख पाएंगे। दूसरा, यदि आप पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं, ये करना चाहते हैं तो My Biggest Classes का ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से सभी पेपरों की पीडीएफ आपको हमारे एप्लीकेशन पे मिल जाएगी। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों, मूल विधि संविधान में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, ये पेपर है दोस्तों चौदह बारह दो हज़ार सत्रह का। तो चलिए एक एक करके क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। आशा करते हैं आपको ये सीरीज काफ़ी पसंद आएगी। तो चालीस तक क्वेश्चन दोस्तों हमने हिंदी में कवर कर लिए थे इस पेपर के, अब हम यहाँ से कवर करेंगे इकतालीस से। पहला क्वेश्चन है, विंस्टन चर्चिल द्वारा घोषित कौन सा घोषणा पत्र भारत पर लागू नहीं किया गया था? तो नहीं किया गया था दोस्तों, विकल्प हो जाएगा हमारा ए, अटलांटिक घोषणा पत्र। बयालीस क्वेश्चन पे आते हैं, प्राचीन समुद्री बंदरगाह मुजरिस किस भारतीय राज्य में स्थित था? तो कहाँ पर स्थित था दोस्तों? ये केरल में था। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? केरल। ये आंसर राइट होगा। तैंतालीस क्वेश्चन पे आते हैं, लिखा है शाकीय विज्ञान किसके उत्पादन और विपणन से संबंधित है, है ना। तो शाकीय आप देखिए इसके नाम से ही आपको पता चल जाएगा, तो सब्जियों से है दोस्तों, डी आंसर इसका राइट हो जाएगा। एक सिंबल हमें बना के दिया है और पूछा है किस यातायात संकेत को दिखाता है। ये जो सिंबल है ये किस यातायात संकेत का अर्थ है? तो यहाँ से विकल्प देख सकते हैं आप चौवालीस के, है ना। तो देखिए आप विकल्पों को, इसका जो राइट आंसर अगर हम बात करें दोस्तों तो हो जाएगा सड़क नीचे जाती है, है ना। इसका मतलब हुआ सड़क नीचे जाती है। एक बार और सिंबल को आप अच्छे से देख लें, इसका मतलब सड़क नीचे जाती है। चलिए पैंतालीस क्वेश्चन पे आते हैं। किसी भी विषय पर समान मतदान होने पर संसद के किसी भी सदन के स्पीकर द्वारा मत डालने को क्या कहा जाता है, है ना। तो खाली स्थान की जगह आपको फिल करना है। तो इसको क्या कहा जाता है दोस्तों, आप सोच के बताइए। तो इसको कहा जाता है विशेषाधिकार मत। ए आंसर राइट रहेगा इसके लिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं छियालीस पे। इनमें से कौन सा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, जिसे हम एफडीआई के लिए आर्थिक सहयोग तथा विकास संगठन द्वारा लक्षित लोकप्रिय उद्योग नहीं है, है ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा ए, रियल एस्टेट, है ना। सैंतालीस क्वेश्चन पे आते हैं, भूमध्य सागरीय वन्य झाड़ियाँ किस जलवायु क्षेत्र में हैं? तो किस जलवायु क्षेत्र में, इसका आंसर आपको बताना है। तो ये होती हैं दोस्तों गर्म शीतोष्ण क्षेत्र में। ए आंसर इसका राइट आंसर रहेगा।
48 क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है तो ऊपर कर लेते हैं। क्वेश्चन 48 है, इंदिरा साहनी निर्णय के रूप में बहुचर्चित जनहित याचिका पीआईएल मामले को ऐतिहासिक माना जाता है। इसके आगे इसको आपको पूरा करना है। तो कौन सा विकल्प पूरा करेगा दोस्तों? इसे सी वाला विकल्प पूरा करेगा। तो सी आंसर यहाँ से राइट आंसर रहेगा। चलिए 49 क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा है निम्नलिखित संकेतों में से कौन सा पूर्वानुमान नहीं बल्कि केवल लंबी अवधि के रुझान की पुष्टि करता है? तो कौन करता है दोस्तों? परिवेष्टन सूचक करता है। ए आंसर यहाँ से राइट हो जाएगा। 50 क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा है 30 नवंबर 2017 को भारत के नौसेना प्रमुख कौन है, है ना। तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है 2017 की। अगर आपको इसका आंसर नहीं भी पता है तो कोई दिक्कत नहीं, बी आंसर इसका राइट होगा, सुनील लांबा उस टाइम पे थे। 51 क्वेश्चन पे आते हैं। निम्न में से कौन सा वक्तव्य राज्यसभा के सदस्यों के हैं, है ना। तो इनमें से एक से ज़्यादा विकल्प भी सही हो सकते हैं। देखिएगा 51 का राइट आंसर, सोच के आप इसका आंसर करिएगा। तो 51 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए वाला हो जाएगा। ए और बी दोनों ही ठीक हैं, दो वक्तव्य दिए हैं, दोनों ही सही हैं। 52 क्वेश्चन पे आते हैं। ऐसा कोई भी सौदा जिसमें संपत्ति एक व्यक्ति के नाम स्थानांतरित की जाती है और भुगतान किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा किया जाता है तो वह सौदा क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बेनामी लेन देन कहा जाता है उसको। बी आंसर राइट रहेगा। आगे आते हैं 53 पे। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी मद संघ सूची का हिस्सा है, है ना। तो इसका देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश स्तंभ, है ना। ये किसकी है? संघ सूची का एक हिस्सा होती है। सी आंसर राइट हो जाएगा हमारा यहाँ से। चलिए 60 यहाँ से आते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन यहाँ से हमारा स्टार्ट होगा। 54 क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता की धारा 415 420 का संबंध किससे है? 54 है ना। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये धोखाधड़ी से संबंधित है दोस्तों। किससे संबंधित है? धोखाधड़ी। सी आंसर राइट हो जाएगा। 55 क्वेश्चन पे आते हैं। संघ सरकार ने सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों और अस्पतालों में गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क स्वास्थ्य जांच प्रदान करने के लिए जून 2016 में क्या शुरू किया था, है ना। तो जून 2016 में क्या शुरू किया गया था दोस्तों? तो किया गया था प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान। डी आंसर इसका राइट हो जाएगा। ये भी करंट अफेयर का ही क्वेश्चन था। 56 क्वेश्चन पे आते हैं। तो 56 क्वेश्चन में लिखा है संविधान सभा का अंतिम सत्र कब आयोजित किया गया था? तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है दोस्तों, 24 नवंबर 1950 को आयोजित किया गया था। 57 क्वेश्चन पे आते हैं। ऐसा माना जाता है कि भूदान आंदोलन तब शुरू हुआ जब विनोबा भावे भूमिहीन हरिजनों का पेश आ रही समस्याओं को संबोधित करने कौन से राज्य के गांव में पहुंचे थे? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार परीक्षा में पूछा गया। तो ये तेलंगाना पहुंचे थे दोस्तों। सी आंसर यहाँ से राइट आंसर रहेगा। चलिए 58 क्वेश्चन पे आते हैं।
58 क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नागरिकों के मौलिक अधिकारों के तहत भारत के संविधान में कहा जाता है, है ना। तो विकल्प आपके ये दिए हुए हैं, यहाँ से आपको चुनना है। 58 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों केवल वन, है ना, यानी कि डी विकल्प हमारा ठीक हो जाएगा। 59 क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन वित्तवास्य मामलों के बारे में दुरुस्त है, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा अगर हम देखें तो, तो देखिए इस क्वेश्चन का जो आंसर था दोस्तों आयोग ने इसको कॉमन कर दिया था। कॉमन का मतलब है इस पर सभी को मार्क्स दिए गए थे, है ना। तो आप इसका अपने हिसाब से आंसर चूज कर सकते हैं। इसका आंसर आंसर की में नहीं दिया था, यानी कि इसको ऑब्जेक्शन इस क्वेश्चन पे डाला गया था उस टाइम। चलिए सिक्सटी क्वेश्चन पे आते हैं। केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा कर लगाता, एकत्रित और प्रतिधारित करता है, है ना। तो सिक्सटी का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आयकर पर अधिभार, है ना। बी आंसर हो जाएगा आयकर पर अधिभार। सिक्सटी का राइट आंसर बी होगा। चलिए सिक्सटी वन क्वेश्चन पे आते हैं। फ्लेमिंगो शहर कहाँ स्थित है? तो फ्लेमिंगो शहर कहाँ पर स्थित है दोस्तों, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, कच्छ रण में स्थित है। ये कहाँ पे? कच्छ रण में स्थित है। ए आंसर राइट हो जाएगा। क्वेश्चन सिक्सटी टू है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने कहा जो लोग अनायास ही राज्य की हिरासत में हैं उनके प्रति सरकार का विशेष दायित्व है ये सुनिश्चित करना पुलिस या जेल अधिकारियों की एक बड़ी जिम्मेदारी है कि उनकी हिरासत में किसी नागरिक को उसके जीवन के अधिकार से वंचित ना किया जाए। तो ये किया गया था दोस्तों। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नीलावती बोहरा बनाम उड़ीसा सरकार, सी आंसर इसका राइट आंसर था। सिक्सटी थ्री क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्सटी थ्री क्वेश्चन पे लिखा है उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकते हैं। काफ़ी आसान क्वेश्चन है दोस्तों, ये छः महीने तक कर सकते हैं, बी आंसर। सिक्सटी फोर क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में दो हज़ार चौदह में शुरू हुआ डैश लोगों को हवा की गुणवत्ता के बारे में जानकारी देने का एक प्रभावी प्रचार प्रसार साधन है, है ना। तो खाली स्थान की जगह हम क्या लगाएं जिससे कि ये सही क्वेश्चन हो जाए, तो बी आंसर इसकी जगह बिल्कुल ठीक बैठ जाएगा दोस्तों, राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक। चलिए सिक्सटी फाइव क्वेश्चन पे आते हैं। खाली स्थान दिया है, इसमें आपको पूरा करना है। आयकर अधिनियम के तहत एक अत्यधिक वरिष्ठ नागरिक के रूप में अर्हता प्राप्त करने के लिए किसी व्यक्ति की आयु डैश से ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो किससे ऊपर नहीं होनी चाहिए दोस्तों? अस्सी साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए। सी आंसर हो जाएगा सिक्सटी फाइव का सी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। वैलाडिला छत्तीसगढ़ में एक जगह है डैश के समृद्ध भंडार के लिए जाना जाता है। तो हेमेटाइट के लिए जाना जाता है दोस्तों। किसके लिए? हेमाटाइट के लिए जाना जाता है। सी आंसर इसका राइट आंसर रहेगा। सिक्सटी सेवन क्वेश्चन पे आते हैं।
लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान के बारे में सही है? तो देखिए तीन स्टेटमेंट आपको दिए हैं, इन तीनों में से बताना है आपको कि कौन-कौन से सही होंगे, है ना। तो हम देखें यहाँ से तो केवल फर्स्ट वाला बिल्कुल सही है दोस्तों, केवल फर्स्ट, तो ए विकल्प हमारा ठीक रहेगा यहाँ से। 68 क्वेश्चन पे आते हैं। 68 क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें विटामिन ई भरपूर मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन ई की बात कर रहा है दोस्तों, तो विटामिन ई हम देखें तो एवोकाडो में पाया जाता है। डी आंसर बिल्कुल सही आंसर है। 69 क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति की कौन सी न्यायिक शक्ति उसकी परिभाषा से मेल नहीं खाती है, है ना। तो 69 का आंसर आप अच्छे से करिएगा दोस्तों, तो नहीं खाती है दोस्तों ए वाली, है ना, रूपांतरण मतलब पूर्ण क्षमता, ए आंसर राइट हो जाएगा। आते हैं 70 क्वेश्चन पे, लिखा है किस वर्ष में नगर निगम के प्रावधानों से युक्त 12वीं अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया था? तो कब जोड़ा गया था दोस्तों ये? ये जोड़ा गया था उन्नीस सौ बानवे में। डी आंसर राइट हो जाएगा यहाँ से हमारा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं 71। लिखा है एक हैकर जिसके इरादे आपराधिक या दुर्भावनापूर्ण नहीं है उसे डैश कहा जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है दोस्तों व्हाइट हैट, है ना, ब्लैक हैट और व्हाइट हैट दो होते हैं ये। सी आंसर राइट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन 72 है, 1 लाख से ज़्यादा की जनसंख्या लेकिन 10 लाख से कम जनसंख्या के शहर का प्रशासन करने वाली शहरी स्थानीय निकाय को कौन सी है, है ना। तो उसको हम क्या कहते हैं, पूछने का ये आशय है इसका। तो इसका जो आशय है दोस्तों वो होता है महानगरपालिका। सी आंसर राइट आंसर रहेगा। 73 क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछा गया है। लिखा है निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की विंडोज टास्क मैनेजर खोलने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका अगर आपको आंसर आता होगा तो आप सीधा लगा देंगे। सी आंसर दोस्तों बिल्कुल ठीक है यहाँ से। 74 क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा है भारत की आज़ादी के बाद सिविल सेवा के पहले प्रमुख कौन थे, है ना। तो सिविल सेवा के पहले प्रमुख कौन थे? तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है दोस्तों, इसको आपने काफ़ी बार पढ़ा होगा। N Rai Pillai, C answer इसका राइट आंसर हो जाएगा। 75 क्वेश्चन पे आते हैं। वर्ष 2016 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के चार देशों को अधिक मतदान के अधिकार दिए हैं जो उनकी शासन अवसंरचना को प्रभावित करते हैं। निम्न में से कौन सा देश उनमें से एक नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा श्रीलंका, यानी कि श्रीलंका इसमें से एक नहीं है। ये आंसर राइट हो जाएगा। 76 क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा है भारत ने सौर पार्क परियोजना के लिए साझा अवसंरचना के लिए विश्व बैंक के साथ कितनी राशि के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो कितने भी किए हैं दोस्तों? 100 मिलियन पर किए हैं। उस टाइम की करंट का क्वेश्चन पूछा गया है।
सेवेंटी सेवन क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा इसको ऊपर कर लेते हैं ताकि आपको पूरा क्वेश्चन दिखे। निम्नलिखित अधिनियमों में से सबसे पहले पारित होने से लेकर सबसे बाद में पारित होने वाले कालक्रम के अनुसार लगाइए। तो इनको दोस्तों अरेंज करना है आपको, है ना, इसको आप अरेंज कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। तो ए आंसर दोस्तों यहाँ से बिल्कुल इसको अरेंज कर देगा, सी ए डी बी, इस तरह से अरेंज हो जाएंगे। सेवेंटी एट क्वेश्चन है, निदेशक सिद्धांतों में परिवर्तन के लिए एक संवैधानिक संशोधन की आवश्यकता होती है जिसे निम्न में से निम्न के द्वारा पारित किया जाना आवश्यक होता है। तो किसके द्वारा किया जाना आवश्यक होता है दोस्तों? ये देखिए यहाँ से हम इसका आंसर चुनेंगे, जो विकल्प ये दिए हैं इनमें से इसका आंसर चुनेंगे। तो बी वाला ठीक हो जाएगा, ए और बी दोनों ही ठीक हैं, जो स्टेटमेंट दिए हैं वो दोनों ही सही हो जाएंगे। सेवेंटी नाइन क्वेश्चन है, दृष्टि वैषम्य को किस लेंस के प्रयोग से दूर किया जाता है, है ना। तो इसको देखिए, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ये बेलनाकार लेंस से दूर किया जाता है इसको, है ना। दृष्टि वैषम्य को किससे दूर किया जाएगा? बेलनाकार लेंस से। आगे आते हैं, एट्टी क्वेश्चन है जो कि हमारा लास्ट रहेगा। यदि किसी नागरिक के सूचना अधिकार अधिनियम के तहत अपील और दूसरी अपील के उपाय समाप्त हो गए हैं तो वह संविधान के अनुच्छेद डैश के अधीन उच्चतम न्यायालय जा सकता है, है ना। तो किस अनुच्छेद के तहत वह उच्चतम न्यायालय चला जाएगा, इसका आंसर आपको लगाना है। तो अनुच्छेद बत्तीस के तहत वह उच्चतम न्यायालय का दरवाज़ा खटखटा सकता है। तो ये दोस्तों हमारे चालीस क्वेश्चन मूल विधि, संविधान और जीके से थे। आशा करते हैं दोस्तों ये प्रैक्टिस सेट आपको आने वाली यूपीएसआई की परीक्षा में काफ़ी बेनिफिट देंगे। इससे एक आपको आइडिया लग सकेगा कि लास्ट टाइम किस लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे और संभावना बनेगी कि इस साल इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएं। वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम यूपीएसआई से संबंधित काफ़ी स्टडी मटेरियल अपलोड करते रहते हैं। अगली सीरीज का पार्ट हम ज़रूर अपलोड करेंगे। इसके चारों पार्ट अपलोड करने के बाद कल हम अगले पेपर का सॉल्यूशन दोस्तों अपलोड कर देंगे, हिंदी, जीके और मूल विधि संविधान का। इसके बाद हम मैथ का और रीजनिंग का जो किस टाइप से आया था उसको भी अपलोड कर देंगे। आप इस पेपर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर पे My Biggest Classes ऐप को डाउनलोड करके वहाँ से आप सारे पेपर को डाउनलोड कर पाएंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।